तो नमस्ते, स्वागत है आप लोग को मेरे चैनल, मेरा नाम है स्वागत, आप देख रहे हैं The Market Place. जैसे कि हम लोग प्रिडिक्ट किए थे कि चार तारीख के दिन जिस दिन इलेक्शन का न्यूज आने वाला है उस दिन मार्केट क्रैश होने का चांसेस ज्यादा है। कुछ ऐसे डाटा हम लोग चेक किए थे, वो डाटा में हम लोग को पहले से ही पता चल जाया था, चल गया था कि मार्केट इस दिन पर्टिकुलरली क्रैश हो सकता है, क्योंकि ये कॉल वालों को बुला रहा है और इनको डंप करने का कोशिश रहेगा, जो कि मार्केट ने उस चीज किया था और हम लोग लाइव स्ट्रीम में उसको कैप्चर किए थे। तो कल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, अगर मैं बोलूँ कल मंडे के दिन में, जो कि आपको नॉर्मली मार्केट आज नरेंद्र मोदी शपथ लेने वाला है, तो कल क्या सेंटिमेंट रहेगा मार्केट का, किस बेसिस पे हम ट्रेड एग्जीक्यूशन करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, प्रॉपर प्लान माइंडसेट के साथ कैसे प्लान करेंगे अब इस वीडियो में समझते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो मार्केट ने बैंक निफ्टी ने शार्प फॉल दिया था, ये कंटिन्यू एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था बैंक निफ्टी ने। उसके बाद ये चार तरह के दिन इसके नीचे सीधा के क्लोज किया, तो नॉर्मली एक सेंटिमेंट बन रहा था कि मार्केट क्या क्रैश की तरफ जा सकता है, कैसे यहाँ पे रिटेस्ट करके फिर फॉल। पर दिक्कत क्या हुआ, मार्केट फिर से शार्प रिकवर कर लिया। आप देख रहे हो यहाँ पे एक रेंज था जो कि था 49,500 का जोन था, जो कि यह भी इसको क्रॉस करके 49,803 के ऊपर क्लोज कर दिया। मतलब अगर मैं बोलूं बैंक निफ्टी का सेंटिमेंट अगर मैं बोलूं तो अभी स्ट्रांगली बाइंग है। क्यों? क्योंकि मार्केट का ये जो कैंडल है इसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा, क्योंकि ये न्यूज सेंटिमेंट वाला दो चीज में चलता है, एक सेटअप, दूसरा है सेंटिमेंट। ये सेंटिमेंट का कैंडल है। अगर हम प्राइस एक्शन का बात करेंगे ना, तो हमारा जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था जो कि 49,500 के आसपास ये रेजिस्टेंस था हमारा। तो मार्केट ने क्या किया, फ्राइडे के दिन में इसके ऊपर आके क्लोज कर दिया। तो अभी सेंटिमेंट हमको बाइंग का दिख रहा है। अब 15 मिनट में जाएंगे ना तो हम लोग प्रॉपर प्लान करेंगे। अगर गैप अप होगा तो क्या करेंगे, गैप डाउन होगा तो क्या करेंगे, फ्लैट ओपन होगा तो क्या करेंगे। जैसे कि अभी हम लोग 15 मिनट टाइम फ्रेम में आए तो आप लोग एक चीज देख रहे होगे 15 मिनट टाइम फ्रेम में मार्केट ने क्या किया है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट किया है मार्केट, उसके बाद डब्ल्यू पैटर्न क्रिएट करके उसके बाद बाइंग में गया। डब्ल्यू पैटर्न अगर आपको नहीं पता है तो ध्यान से देखो, यहाँ पे मार्केट ने एक डब्ल्यू पैटर्न क्रिएट किया, उसके बाद मार्केट ने थोड़ा टेस्ट करके मार्केट फिर साइडवेज हो गया, बाइंग की तरफ कंटिन्यू नहीं किया। ये अभी पैटर्न पेंडिंग है अगर मैं बोलूं डब्ल्यू पैटर्न। दूसरा चीज है, मार्केट ने लास्ट मोमेंट में क्या किया है, इस जोन में साइडवेज रहा है, पूरा मार्केट ने साइडवेज हो गया बहुत टाइम से, पूरा 12 बजे से लेकर लास्ट को 3 बजे तक मार्केट ने साइडवेज जोन में चला गया। तो दो सिनेरियो यहाँ पे हो सकता है मार्केट का। तो सबसे पहले हम कुछ जोन निकालेंगे, जो कि हमारा सबसे पहला जोन रहेगा बैंक निफ्टी का। ये एक रेजिस्टेंस था, ये जोन हमारा रहेगा सबसे पहले, जो कि ये 49,658 का जोन है। उसके बाद जो नेक्स्ट जोन हमारा निकलेगा वो निकलेगा जिस रेंज में मार्केट ने साइडवेज हुआ था, वो रेंज क्या था 49,952। ध्यान रखिए 50,000 का जो लेवल है, 50,000 का वो स्ट्रॉन्ग जोन है। तो उसके लिए हमको कल क्या सेंटिमेंट रहेगा, थोड़ा सा बड़ा करके स्क्रीन को ध्यान से समझेंगे। देखो अब ये क्या हुआ है, मार्केट अगर कल फ्लैट ओपन हुआ, मान लो मार्केट कल यहाँ पे ही ओपन हुआ, तो हम लोग फोकस करेंगे। अगर मार्केट देखो सेंटिमेंट बाइंग का है तो हमारा स्टेबल गवर्नमेंट भी आ रहा है मोदी जी का, तो ये मार्केट का चांसेस रहेगा कि मार्केट रैली करे एक तरफ से बाइंग के तरफ। पर सेंटिमेंट अगर साइडवेज ओपन होता है तो हमारे लिए बेस्ट होगा। जब इसके ऊपर मार्केट ने क्लोज किया और 50,000 के ऊपर, 50,000 ध्यान से लिख दो 50055, ठीक है, पचास हजार पचपन का लेवल अगर मार्केट ने क्रॉस किया, उसके बाद मार्केट ने रिटेस्ट किया, फिर बाइंग में गया ना, हम लोग एक बाइंग के तरफ देख सकते हैं आराम से, वो बाइंग के तरफ जोन होगा 50,800। सबसे पहला फ्लैट ओपन हुआ, मार्केट ने ब्रेक किया, रिटेस्ट किया, फिर कंटिन्यू किया। तो पर अगर फ्लैट ओपन ना होगी, गैप डाउन ओपन हुआ, देन क्या, अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपन हुआ तो फिर हम लोग टारगेट करेंगे 49,500। क्या है 49,500 का जोन को हम लोग फोकस करेंगे, जो ये जोन है मार्केट का, इस जोन के ऊपर आके कैंडल क्लोज दे रहा है या इसी जोन से ही रिजेक्शन ले रहा है। अगर इसी जोन से रिजेक्शन लेगा तो फिर हम लोग एक सेलिंग की तरफ देख सकते हैं। अगर गैप डाउन ओपन हुआ, अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद 49,500 के ऊपर मार्केट में आ गया तो फिर हमारा नॉर्मली सबसे पहला टारगेट रहेगा 49,950, जो कि उस दिन का मार्केट का डे हाई है। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट है गैप अप, जो कि ज्यादातर चांसेस रहेगा गैप अप होने का, सबसे ज्यादा चांसेस रहेगा गैप अप होने का बैंक निफ्टी में। उसके लिए क्या सेंटिमेंट रहेगा, अगर गैप अप ओपन होता है मार्केट में तो हम लोग का फोकस सबसे पहले रहेगा पचास हजार के पास मार्केट ने किस तरह का सेंटिमेंट दिखा रहा है। मान लो मार्केट ने ओपन हुआ और मार्केट ओपन होने के बाद गैप अप ओपन होने के बाद, जस्ट सेकंड, हाँ, अगर मार्केट में ओपन हुआ और पचास हजार एक सौ तैंतीस लेवल जो कि पिछले का एक सपोर्ट है, इस जगह में मार्केट का क्या सेंटिमेंट होता है। मान लो मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ, होने के बाद अगर आपका मार्केट इसी के ऊपर जो कि ये 50,133 लिख के रख लो, इसके ऊपर अगर सस्टेन करके मार्केट ने फिर एक रैली दे रहा है तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, ना कि यहाँ पे, क्योंकि गैप अप होने के बाद पहले मार्केट को डिसाइड करना पड़ेगा कि जाना तो किधर जाना है। सबसे पहला चीज, अगर आप ओपन होते ही बाइंग में चले गए, गैप अप होने के बाद बाइंग में जाना बहुत ज्यादा रिस्क रहेगा, बार बार बोल रहा हूँ। ओपन हुआ मार्केट इस सेंटीमेंट में अगर रिटेस्ट किया जो कि ये एक हाई है, इस जगह से मार्केट अगर रिजेक्शन लेके फिर यहाँ पे एक सपोर्ट नया क्रिएट करके बाइंग की तरफ जा रहा है, तो हमारा ये जो नया स्विंग बनाया होगा मार्केट ने, इस स्विंग में हम लोग एक सी का पोजीशन बना सकते हैं, जो कि नॉर्मल टारगेट रहेगा आपका पचास हजार आठ सौ का। सबसे पहला है पचास हजार पांच सौ, नेक्स्ट है पचास हजार आठ सौ, देन है फिफ्टी वन थाउजेंड। और मुझे कल ज्यादातर चांसेस लग रहा है ये वाला सिनेरियो कल पॉसिबल हो सकता है, ये वाला सेंटिमेंट कल पॉसिबल हो सकता है, जो कि मार्केट जो नया हाई बनाया था उस हाई के पास आ सकता है दी एंड में तीन बजे तक। तो इस बेस पे प्लानिंग रहेगा। अब चलेंगे हम लोग निफ्टी फिफ्टी में क्या सेंटिमेंट रहेगा उसको फोकस करते हैं, क्योंकि नॉर्मली हम लोग ट्रेड भी निफ्टी फिफ्टी का करते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी में हम लोग जाके अगर देखेंगे, ये जैसे निफ्टी फिफ्टी में हम लोग आ गए, तो निफ्टी फिफ्टी का अगर मैं डे टाइम फ्रेम का देखूं तो यहाँ पे एक चीज आप देख सकते हो, निफ्टी फिफ्टी का डे टाइम फ्रेम है मार्केट ने शार्प रिकवर किया है, शार्प फॉलिंग शार्प रिकवर। ये कभी भी मार्केट का हिस्ट्री में नहीं हुआ है। जैसे मार्केट एक ट्रेंड लाइन में, जैसे बैंक निफ्टी था, ये भी एक ट्रेंड लाइन में बहुत टाइम से मार्केट था, और इसके बाद मार्केट ने शार्प फॉल दिया था जैसे कि हम एक्सपेक्ट किए थे। उसके बाद मार्केट ने देखोगे ये कैंडल जो है सीधा आके कितना बड़ा रैली दिया है। देन फिर यहाँ पे इनसाइड कैंडल, फिर कंटिन्यू ये मार्केट जहाँ पे ऑलमोस्ट हाई लगाया था उसके आजू बाजू में आके पहुंच गया है, जो कि तेईस हजार दो सौ नब्बे के आसपास, ये तेईस हजार तीन सौ का कुछ साढ़े तीन सौ का हाई लगाया था मार्केट ने। तो कल क्या सेंटिमेंट रहेगा निफ्टी फिफ्टी में, एक चीज हम लोग को फोकस करेंगे। अगर हम ऊपर की तरफ भी एक चैनल देखेंगे ना, तो ऊपर के तरफ चैनल भी यहाँ पे लगभग मार्केट का फील हो रहा है। अगर आप देखोगे ऊपर का चैनल, तो मैं एक बार ड्रॉ करके आपको दिखा दूं, जस्ट ए सेकेंड। ये देखो, तो मार्केट ऑलमोस्ट इस चैनल के आसपास है, मार्केट इस चैनल के आसपास है और थोड़ा सा क्रॉसओवर किया है। तो ज्यादातर चांसेस रहेगा मार्केट इसी जगह को टेस्ट करके फिर कंटिन्यू कर सकता है। निफ्टी फिफ्टी के लिए ज्यादा बड़ा मतलब दिक्कत नहीं है जितना बैंक निफ्टी में है, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में निफ्टी फिफ्टी में रेजिस्टेंस ओपन है। अगर मैं बोलूँ तो वो पंद्रह मिनट में समझाऊंगा ना तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे हम लोग वही पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में आ गए, देखो निफ्टी फिफ्टी में ऑलमोस्ट जहां पे मार्केट क्लोज दिया था वही उसी के आसपास आ गया। जो डे हाई था थ्री थर्टी सिक्स के आसपास, मार्केट ने अभी टू सेवेंटी के आसपास क्लोज किया है। तो इस जगह में क्या सेंटिमेंट रहेगा हम लोग का, सबसे पहले उसको फोकस करेंगे। ओके, तो इस जगह में अगर हम लोग पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे, निफ्टी फिफ्टी कंटिन्यू हम लोग को रैली दिया है। बैंक निफ्टी साइडवेज हुआ था, बाकी निफ्टी फिफ्टी ने साइडवेज नहीं हुआ था, क्योंकि इसका कंपोनेंट भी उस दिन बहुत अच्छा रैली दे रहा था, टीसीएस वगैरह बहुत अच्छा रैली दे रहा था। तो हम लोग अगर रेजिस्टेंस एक लगाएंगे, सबसे पहला जो जोन लगा के हम लोग रहेंगे जो कि ये निफ्टी फिफ्टी का ये जोन है, क्योंकि मार्केट भी डे क्लोजिंग जो हुआ था जिस दिन रैली दिया था, गैप अप दिया था, तो यहीं पे पर्टिकुलरली मार्केट का डे क्लोज हुआ था। और सेम निफ्टी फिफ्टी ने क्या किया है, फ्राइडे के दिन इसी जगह से ही मार्केट ने रिजेक्शन लिया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जोन है तेईस हजार तीन सौ, लिख में रख लो, लिखित में तेईस हजार तीन सौ के ऊपर अगर मार्केट ओपन हुआ गैप अप, तीनों सेंटीमेंट को हम देखेंगे। सबसे पहले गैप अप जो हमारा ज्यादातर चांसेस रहेगा, तो अगर इसके ऊपर ओपन होता है मार्केट ने इस जगह में थोड़ा सा टाइम बिताता है या गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट रिटेस्ट करने आता है, तभी हम लोग यहाँ से बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। पर यहाँ पे मेरे हिसाब से ना आपको स्विंग का वेट करना जरूरत नहीं पड़ेगा। मार्केट गैप अप ओपन हुआ, आया मार्केट टेस्ट करने के लिए, पर्टिकुलर इसी जोन में आएगा जिस जोन में ये पंद्रह मिनट का क्लोज हुआ था। चांसेस है यहाँ से कॉल का मूवमेंट मिल जाएगा आपको लगभग सिक्सटी पॉइंट का सबसे पहले। देन अगर सिक्सटी पॉइंट क्रॉस होता है देन सीधा वन ट्वेंटी पॉइंट का आपको कॉल की तरफ मूवमेंट देखने को मिल जाएगा, नया हाई आपको देखने को मिल जाएगा। पर अगर मार्केट ओपन हो रहा है जहां पे मार्केट क्लोज हुआ था, फ्लैट ओपन हो रहा है, तो हम लोग का एक सेंटीमेंट वेट करना पड़ेगा। फ्लैट ओपन हुआ, मार्केट थोड़ा टाइम बिताया, उसके बाद इस जोन में ये इसके ऊपर आके क्लोज दे रहा है पंद्रह मिनट में या इसके नीचे दे रहा है। अगर इसके ऊपर आके पंद्रह मिनट में क्लोज दे रहा है तो हम लोग फिर रिटेस्ट का वेट करेंगे कि मार्केट यहाँ पे क्लोज दिया, रिटेस्ट किया, फिर जब ये निकलेगा हम लोग का हमारा बाइंग होगा इस जोन के आसपास लगभग तीन सौ पचास के आसपास हमारा बाइंग होगा। पर अगर मार्केट ने इसी जोन से ही रिजेक्शन लेना चालू कर दिया, इसके ऊपर क्लोज ही नहीं दिया, रिजेक्शन लेना चालू कर दिया, तो पुट के तरफ कम लॉट के साथ, मतलब अगर आप नॉर्मली ट्रेड करते हो दस लॉट के साथ, तो मैं बोलूंगा दो लॉट के साथ एक छोटा सा स्कैल्प कर सकते हो। पर चांसेस है इसमें ट्रैप होने का चांसेस ज्यादा रहेगा, क्योंकि सेंटीमेंट ऑलमोस्ट मार्केट का भी बाइंग का है और मार्केट इसके ऊपर क्लोज दिया, रिटेस्ट करेगा, फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे। पर ये सेंटीमेंट एक दूसरा है जो कि है मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हुआ, मार्केट अगर इधर किधर ओपन होता है गैप डाउन, तो सबसे पहला सेंटीमेंट रहता है मार्केट ये जो पहला स्विंग बनाया, जो कि ये जोन अगर निकल के मैं आ रहा है twenty three thousand one seventy five, अगर मार्केट ने 21,175 से रिजेक्शन ले रहा है तो फिर हम एक बहुत बड़ा सेलिंग का ट्रेड कैप्चर कर सकते हैं। पर अगर ये गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट सीधा आके इसी के ऊपर क्लोज देकर रिटेस्ट कर रहा है, फिर ये कंटिन्यू कर रहा है, तो 175 से सबसे पहला टारगेट होना चाहिए 300, जो कि लगभग 200 पॉइंट का आपको रैली देखने को मिल जाएगा। 200 नहीं, 120 130 पॉइंट का आपको सिंगल वे में रैली देखने को मिल जाएगा अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद 175 से रिटेस्ट करके मार्केट कंटिन्यू करेगा। देन फिर नेक्स्ट हमारा अगर यहाँ पे रिटेस्ट करेगा फिर कंटिन्यू करेगा तो हमारा और 100 पॉइंट का रैली देखने को मिल जाएगा निफ्टी 50 में। और फ्लैट ओपन हो रहा है तो हम लोग एक ये सेंटीमेंट है 23,300 और एक दूसरा है 23,175, तो हम लोग वेट करना पड़ेगा कि किधर ये ब्रेकआउट कर रहा है या ब्रेकडाउन कर रहा है, हम उस बेस पे ट्रेड एग्जीक्यूशन करेंगे कल के दिन में। आई होप आपका पूरा माइंडसेट क्लियर हो गया होगा। चांसेस है ज्यादातर गैप अप और मार्केट नया नया रैली बनाए, नया हाई बनाए, इस बेस पे हम लोग थोड़ा सा लॉट साइज कल के दिन में कम करें, क्योंकि देखो इतना दिन तो झेल ही लिए, कल एक दिन है, एक दिन अगर आप कल कम लॉट के साथ कर लोगे तो ज्यादा कुछ दुनिया इधर का उधर होगा नहीं, पर आप लोग का जो रिस्क है वो कम हो जाएगा, क्योंकि मैं भी कल के दिन थोड़ा सेंटिमेंट में मार्केट चलेगा और टेक्निकल में नहीं चलेगा, जिस कारण मैं भी अपना खुद का पोजीशन थोड़ा कम लॉट के साथ ट्रेड एग्जीक्यूशन करूंगा। और लाइव स्ट्रीम में हम लोग तो रहते हैं नॉर्मली, अगर टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो तो हो जाना, वहां पे मैं लिंक डालता रहता हूँ, लाइव जब आता हूँ लाइव में इसको कैप्चर करेंगे। जैसे मार्केट क्रैश वाला दिन हम लोग 2000 पॉइंट कैप्चर किए थे लाइव स्ट्रीम में, वैसे ही कल का चांसेस है कि हम लोग लाइव स्ट्रीम में कुछ अच्छा मूव कैप्चर करें। तो आई होप आप लोग को समझ में आया होगा। जाते जाते एक लाइक करते हुए जाना अगर ये आपको समझ में आया कि एनालिसिस कल कैसा रहेगा मार्केट का, किस प्लान में हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूशन करेंगे। Thank you very much.